शुप्रबाद बच्चों कैसे हैं आप महिरेश्मा आपकी हिंदी अध्यापिका हिंदी काक्षा में आपका स्वागत है आज हम सीखेंगे पाठ किरन का संदेश यहाँ एक कविता पाठ है इस कविता के कवि हैं स्रीनात सिंग स्रीनात सिंग का जन 1901 में इलहाबाद जिले के मानपूर ग्राओं में हुआ था उन्होंने सुदंतरता आंदोलन में भाग लिया था उनकी प्रमुक्रशनाएं हैं उल्जन, क्षमा, एकांकिनी तथा अकेली स्त्री आधी स्रीनात सिंग का जन्म 1901 में इलाबाद जिले के एक छोटा सा गाओं था जिसका नाम था मानपूर ग्राओं उस गाओं में स्रीनात सिंग का जन्म हुआ था उन्होंने सुदंतरता आंदोलन में भी भाग लिया था इनकी प्रमुक रचनाएं हैं कुछ रचनाएं इस तरह से हैं कुछ रचनाएं जिनके नाम हैं उल्जन, क्षमा, एकांकिनी तथा अकेली स्त्री आधी बच्चों इस चित्र को धैन से देखिए और बताईए आप क्या-क्या देख सकते हैं इस चित्र में बारिश हो रही है, बादल है, अभी इंद्रधनुष भी है क्या आपको पता है इंद्रधनुष कब दिखाये देता है तब बारिश होती है, तब सूरज की क्रिणी बारिश की बूद्धों पर पड़ती है उनकी रोशनी में इंद्रधनुष बनता है चलो बच्चों, अब बताओ, यहाँ पर एक फूल खिल रहा है आपको पता है फूल कब खिलते हैं? तब सूरज की रोशनी, सूरज की क्रिणी फूल पर पड़ती हैं, तब फूल खिलते हैं चलो बताओ, धर्ती पर उजाला कौन फैला था है? सूरज और बताओ, बच्चों, आप सुबा किसके आनी पर जागते हैं? सूरज सूरज तो स्वाहिम हमारे पास नहीं आता, बल्कि सूरज की क्रिणी हमारे पास आती हैं और हमें जगाती हैं Yes, सूरज क्या बता सकते हैं कि सूरज किन-किन नामों से जाना जाता है? सूरज की अनी नाम है, क्या बता सकते हैं उन्हें? हाँ, सूरज की अनी नाम इस तरह से हैं रवी, दिवाकर, दिनकर, भासकर, भानू, आदित्या इस सूरज की नाम है समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्दों को समान अर्थी शब्द या पर्यावाची शब्द कहते हैं ये सब सूरज के समान अर्थ शब्द है और इन्हें पर्यावाची शब्द भी कहते हैं चलो बचों ये है हमारी कविता कविता इस तरह से है बचों मेरी कमरी में सूरज की एक किरन नित आती है जिसको पाती पास उसी पर अपनी चांग चड़ाती है बच्चों इस कविता में जो कठिन शब्द है जो नईये शब्द है उनके अर्थ इस तरह से हैं कमरे रूम्स सूरज सन किरन रे नित डेली जिसको पाती हूँ गैट्स पास नियर चमक शैन बच्चों इन सब ही शब्दार्थ को आप लोग अपने कापी में लिखेंगे कविता का अर्थ इस प्रकार है मेरे कमरे में सूरज की एक किरन नित आती है कवी सीना सिंग इस तरह से कहते हैं कि उनके कमरे में एक सूरज की किरन आती है कब आती है नित आती है जिसको पाती पास उसी पर अपनी चमख चड़ाती है जिसको पाती पास उसी पर Whenever the sunshine gets in poet's room shines every near object Whichever object will be near On that object, the sun rays are going to shine जिसको पाती पास उसी पर अपनी चमख चड़ाती है यह सूरज की किरन है जिसको अपने पास पाती है उन पर अपनी सूरज की किरने डाल कर अपनी चमख फैलाती है चड़ाना यानि याप सूरज की किरन अपनी चमख को फैलाती है चलो बच्चो मेरे साथ दो रहाओ मेरे कमरी में सूरज की एक किरन नित आती है जिसको पाती पास उसी पर अपनी चमक चड़ाती है चलो बच्चो फिर से दो रहाओ मेरे कमरी में सूरज की एक किरन नित आती है जिसको उपाती पास उसी पर अपनी चमक चड़ाती है चलो बच्चों इस कवितात से तालुक कुछ प्रशन पोछूंगी जिसी है, सही सही उतर दीजिया सूरज की किरन नित कहां आती है हमने इस पंक्तियों में पढ़ा है सूरज की किरन नित मेरी कमरे में आती है मेरे कमरे में यानि कवी के कमरे में तो कहां आती है सूरज की किरन कमरे में आती है सूरज की किरन नित कमरे में आती है दूसरा सवाल इस तरह से है सूरज की किरन अपने पास वालों के साथ क्या करती है सुरच की किरन अपने पास वालों पर क्या चड़ाती है? चमक चड़ाती है चमक चड़ाती है चमक क्या नहीं? शैन सुरच की किरन अपने पास वालों पर अपनी चमक चड़ाती है चलो बच्चों यहाँ पर कुछ शब्द इस तरह से हैं कमरा, किरन, इन शब्दों के बहु अचन आपको बताना होगा कमरा शब्द है आकारांद शब्द, आकारांद शब्द एकारांद शब्द में बदल जाएगा जैसे किरन, किरने बच्चों इन पंक्तियों में कुछ शब्द इस तरह से हैं किरन, नित, चमक इन शब्दों से आप लोगों को कुछ वाक्य बनाने होंगे जिनें वाक्य प्रयोग कहते हैं चलो बच्चों, किरन शब्द का वाक्य परियोग मैंने इस तरह से लिखा है, हमीं सूरी की किरनों से विटमिन D मिलता है, चलो बच्चों, आप चाहें तो दूसरा वाक्य बना सकते हैं, आप मेरे साथ बोलिये, हमीं सूरी की किरनों से विटमिन D मिलता है, बच्चों आपको हमें सोरज की किरुनों से विटमिन D मिलता है, विटमिन D के क्या लाब है, विटमिन D से हड्डियां, हमारे जो हड्डियां हैं, और मास्पीशियां हैं, वो तंदुरस और दुड़ बनते हैं, दूसरा शब्द है नित्ध, नित्ध हसना सीखो, डेली नित डेली हमें क्या सीखना है हसना सीखना चाहिए मुस्कुराना सीखना चाहिए हसना यानि पागल की तरह हसना नहीं हमेशा खुशी से रहना चाहिए तीसरा शब्द है चमक शाइन सूरे की करने चमकती है यह मेरा वाक्य है बच्चों आप चाहे तो दूसरे वाक्य भी बना सकते है बच्चों कविता के अगली चार पंक्तिया इस तरह से है बच्ची होती है उदास पर बहर दम सकाती है जब किसे आँखें चमका कर कानों में कह जाती है इस पंक्तियों में जो जो कठिन शब्द है जो नए शब्द है उनके अर्थी इस प्रकार है बच्चे चिल्रन उदास साइड हर दम आल्वेस मुसकाती इस कविता का अर्थ इस तरह से है बच्चे होते ही उदास पर वह हर दम मुसकाती है बच्चे कभी भी उदास होते हैं तो वह हर दम मुसकाती है यानि यहाँ पर वह है सूरच सूरच की किरने सूरच की किरने हमेशा मुसकाती रहते हैं चुपके से आखें चमका कर कानों में कह जाती है इस सूरज के किरान जो बच्चे उदास रहते हैं उनके पास आती है और आखे चमका कर इन बच्चों के कानों में कुछ कह जाती है पता हो क्या कह जाती है? उस कुराने के लिए कह जाती है चलो बच्चों, मेरे साथ दोराओ बच्चों बच्चे होते हैं उदास पर वहरतम मुस्काती है चुक्के से आखी चमका कर कानूं में कह जाती है बच्चों मताओं सूरज की किरन बच्चों को चुक्के से क्या कहती है मुस्कानी को कहती है सूरज की किरन बच्चों को चुक्के से मुस्कानी को कहती है बच्चों यहाँ पर देखो दो शब्द है बच्चा और आख बच्चा का बहुवचन है बच्चे बच्चा आकारांद शब्द है तब हम इस शब्द को बहुवचन में लिखेंगे तो आकारांद एकारांद में बदल जाएगा जैसे बच्चा बच्चे आँख आँख आँखे आँख अकारांद शब्द है अगर हम इस अकारांद शब्द को बहुचन में लिखेंगे तो ए जमा होके आँखे बन जाएगा आँख आँखे बच्चों को शब्द इस तरह से हैं उदास हर दम चुके इन शब्दों को वाक्यों में प्रयोग करना होगा देखो मैंने कुछ वाक्य लिखे हैं इस तरह से उदास रोहिनी कुछ उदासी हो गई है रोहिनी आज पताने क्यों उदास दिख रही है इसलिए मैंने लिखा है रोहिनी कुछ उदासी हो गई है हर्दम अर्दम यानि always वह हर्दम रोती रहती है चलो बताओ यहाँ पर कोई ऐसी लड़की है जो हर्दम रोती रहती है नहीं ना बढ़िया चुपके silently चुपके से हवाँ चली है चुपके से क्या चली है? हवाँ चली है आखे के चार पंक्तिया इस तरह से है प्यारे बच्चों मत साही है चमकदार तेरा जीवन भारत माता सुरत से है तु है उसकी एक किरन बच्चों इन पंक्तियों के कुछ नए और कटिन शब्द के अर्थ इस तरह से है आप इन शब्दों के अर्थ कॉपी में लिख कर सीखेंगे प्यारे डियर चमकदार शाइनी जीवन लाइफ भारत माता मदर इंडिया प्यारे बच्चों मुझ साही है चमकदार तेरा जीवन यहाँ पर कभी कहते हैं प्यारे बच्चों, मुझसा ही है, चमकदार तेरा जीवन, कभी सूरज की तुलना कर रहे हैं, हमारा जीवन, बच्चों का जीवन किस तरह से है, सूरज की समान है, किस तरह से, देखो यहाँ पर, भारत माता सूरज सी है, तो है उसकी एक किरन, यहाँ पर भारत माता, भारत म माता किसके समान है सूरज की समान है और हम यानि बच्चे बच्चे हैं सूरज की किरन के समान कर रहे हैं और हमारी भारत माता की तुलना सूरज के समान कर रहे हैं Our poet Sainat Singh comparing Bharat Mata, mother India to sun and children to sunray. He is telling like this, what he is telling? That our life is very bright, very shining. We are just like sunray and our mother India is just like sun. चलो बच्चों बताओ, कविता में भारत माता और बच्चों को किन के समान बताया गया है? इस तरह से हैं, चमकदार, जीवन, भारत माता इन शब्दों को वाक्यों में पर्योग किजी मैंने कुछ वाकिय लिखे हैं इस तरह से चमकदार उसकी आँखें चमकदार थी चमकदार यानि शाइनी जीवन लाइफ हमें जीवन में अच्छे काम करने चाहिए भारत माता मदर इंडिया भारत माता की जय बहलो बच्चों जना इन्हें भी जाने प्राता काल सूरज की रोशनी से शरीर को विटमिन डी मिलता है प्राता काल सूरज की रोशनी से हमें विटमिन डी मिलता है पता हो विटमिन डी क्यों जरूरी है हमारे लिए हमारे हड़ी और मास पेशियों की मजबूती के लिए हमें विटमिन डी बहुत जरूरी है सूरज की किरन ही बादल बनते ही और वर्शा होती है सूरज की रोशनी से ही फलों में रंगों का निर्मान होता है आपको पता है सूरज की रोशनी नहीं है तो फलों में रंग नहीं बनते और ना ही फल पकते है सूरज की रौशनी में पेड़ पोधे अपना भोजन तयार करते हैं बच्चो क्या बता सकते ही अगर सूरज ना होता तो क्या होता सूरज की बिना धर्ती पर जीवन नहीं होता सूरज की बिना पेड़ पोधे अपनी लिए भोजन नहीं तयार कर सकते हैं सोरी की गर्मी और प्रकाश के बिना भुद्वी बर्फ की चटान होगी। बच्चों, इस कविता किरन का संदेश से आधारी एक आनिमिशन वीडियो देखेंगे। किरन का संदेश मेरे कमरे में सूरज की एक किरन नित आती है, जिसको पाती पास उसी पर अपनी चमक चड़ाती है। बच्चे होते हैं उदास पर, वह हर दम मुसकाती है, चुपके से आखें चमका कर कानों में कह जाती है। प्यारे बच्चो मुझसा ही है, चमकदार तेरा जेवन, भारत माता सूरज सी है, तू है उसकी एक किरन। कवी श्रीनाथ सिंग धन्यवाद बच्चो